खबर shivpuri जिले से आ रही है, जहां कोलारस में पदस्थ महिला पटवारी ने अपने पति पर जुल्म ढा दिया। महिला पटवारी ने न केवल पति की मारपीट करवाई, बल्कि सासू मां पर भी लात घूंसे चलवाए। घटना में महिला पटवारी का पति घायल हुआ है। मामले को लेकर थाने में शिकायत की, जिस पर पुलिस ने केस दर्ज किया, लेकिन अब फरियादी ने अंग भंग की धारा बढ़वाने के लिए जन सुनवाई में अपनी गुहार लगाई है। दिनेश कुमार सैन निवासी खेड़ापति कॉलोनी ने कलेक्टर से अपनी गुहार लगाते हुए बताया कि उसकी पत्नी पूनम सेन पटवारी है, जो हल्का नंबर 19 तहसील कोलारस में पदस्थ है। 6 दिसंबर 2021 को साले की शादी होना है, जिसके लिए मेरे ससुर और सास ने पत्नी से तीन लाख रुपए मांगे। मेरी पत्नी एटीएम लेकर रुपए निकालने जाने लगी। इस पर मैंने टोका तो वो बहाना बनाकर चली गई। दोपहर के समय जब मैं अपने बेटे और मां के साथ बैठा हुआ था, तभी मेरे ससुर घनश्याम सेन और सास मेरी पत्नी के साथ घर आए, गाली गलौज करने लगे। जब गाली देने से मना किया तो ससुर ने पीछे से मेरी गर्दन पकड़ ली और पत्नी और सास ने मारपीट शुरू कर दी। घटना होते देख जब माँ बचने गई तो उससे भी मारपीट कर दी और वो बेहोश हो गई। मामले को लेकर देहात थाने में शिकायत की, जहां पर पुलिस ने विभिन्न धाराओं में केस दर्ज किया, लेकिन इलाज के दौरान उसकी उंगली कट गई, जिसे पुलिस ने अंग भंग की धारा नहीं बढ़ाई, इसलिए जनसुनवाई में आपके पास आए हैं, हमारी मदद करें।
ये मेरे ससुर जी ने मेरे घर पे आके मेरी उंगली काट दी मुँह से।
मुंह से काट दी क्यों क्यों काट दी?
जी। आ, मैंने मेरी पत्नी गवर्नमेंट जॉब में है तो वो तीन साल से उससे सैलरी ले रहे थे लगातार। इस बार जब मैंने जो पटवारी पूनम सेन नाम है उसका कोलारस में मकरारा हल्का नंबर उन्नीस पर पदस्थ है।
किस पोस्ट पे आपकी पत्नी और कहाँ है?
ठीक है।
पिछले तीन साल से लगातार उसका सेवा उसकी सैलरी का वो कर रहे थे।
हाँ।
इस बार जब मैंने विरोध किया तो मेरी पत्नी ने और मेरे ससुर ने घर पर घुसकर मेरे मेरी माताजी और मेरे साथ मारपीट कर दी और मुझसे छत पर से फेंक दिया। और मैंने देहात थाने में भी रिपोर्ट की है, लेकिन उन्होंने प्रभावित राजनीतिक दबावों के और उनकी पहुंच के पैसों के चलते हुए उन पर कोई बड़ी धारा से कायमी की नहीं की गई है, जबकि मेरा अंग पूरा भंग कर दिया है। मेरा प्रशासन से निवेदन है कि मुझे इंसाफ चाहिए।
चलो ठीक।